नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Easy Way Easy Way में आपका स्वागत है। मेरा नाम विप्लव घोष। तो आज हम लोग एक नया रिचार्जेबल लाइट का अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि ये सही में परचेज करने लायक है कि नहीं। तो आज हम लोग जिस प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग करेंगे वो ब्रांड है विप्रो। तो विप्रो का ये एरियल जो मॉडल है इसका हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे और आपको दिखाएंगे कि प्रोडक्ट देखने में कैसा है, प्रोडक्ट का परफॉर्मेंस कैसा है, फंक्शन इसमें क्या-क्या दिए हैं, पूरे डिटेल में हम बात करेंगे। तो पूरे वीडियो में आप बने रहिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि हमारा कोई भी नोटिफिकेशन ना चूके। तो चलिए बिना देर के हम वीडियो को शुरू करते हैं और आपको प्रोडक्ट दिखाते हैं। तो ये है विप्रो का एरियल मॉडल, जो है बहुत ही नया मॉडल है। मार्केट में अभी-अभी ये प्रोडक्ट आया हुआ है और प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुआ है मार्केट में। तो ये एक नया प्रोडक्ट विप्रो की तरफ से आया हुआ है। तो चलिए हम बॉक्स ओपन करके देखते हैं। तो कैरी करने के लिए आपको बेल्ट यहाँ पे मिल जाता है, ये आपका टॉर्च, एक केबल मिल जाता है आपको यहाँ पे। तो हाफ मीटर से भी छोटा ये केबल इसके साथ मिलता है। इंस्ट्रक्शन मैनुअल दिया हुआ है और इस बॉक्स में कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। तो ये है आपका प्रोडक्ट, आपके सामने हम दिखा रहे हैं। आप क्लोज लुक एक बार देख सकते हैं। तो चलिए अब हम एक एक चीज़ जो टॉर्च में दिया हुआ है इसके बारे में बात करते हैं और देखते हैं प्रोडक्ट कितना सही है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं हैंग करने के लिए आपको ये ऑप्शन दिया हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगता है। यहाँ पे देख के काफ़ी अच्छा चीज़ दिया हुआ है। ये छोटे से चीज़ में ये हैंगिंग का ऑप्शन बहुत ही सही है। और आपको जो ये बेल्ट यहाँ पे मिलता है तो ये आप यहाँ पे लगा के आप इसको कैरी कर सकते हैं, मतलब आप कंधे पे लगा के या आप हाथ में भी पकड़ के इसको कैरी कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छा चीज़ इसके साथ मिल जाता है। अब स्विच, यहाँ पे आपको स्विच मिल जाता है। ये सबसे एक अच्छा चीज़ दिया हुआ है कि टॉर्च के साथ आपको लालटेन भी मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं पहला में हाई ब्राइटनेस, सेकंड में आपको लो ब्राइटनेस मिलता है टॉर्च का, थर्ड में आपका ऑफ हो जाता है, टॉर्च ऑफ हो जाता है। और नीचे साइड आप अगर एक बार पुश करते हैं तो ये लाइट आपका यहाँ पे जल, चार मोड यहाँ पे मिल जाता है। चार्जिंग के लिए यहाँ पे टाइप सी दिया हुआ है, तो आप कोई भी मोबाइल से, जो मोबाइल टाइप सी का रहता है तो उससे आप इसको चार्ज कर सकते हैं। तो सबसे अच्छी बात यह है कि आपको डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी से चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है। आप घर में कोई भी मोबाइल अगर रहा, मतलब कोई भी मोबाइल का एडाप्टर से आप इस केबल को लगा के इसको चार्ज कर सकते हैं। तो ताजुब वाला बात ये है कि इस पे चार्जिंग इंडिकेटर नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पे मैंने देख लिया, यहाँ पे कहीं पे भी चार्जिंग इंडिकेटर नज़र नहीं आता है, जो कि एक इंपॉर्टेंट चीज़ है एक टॉर्च के लिए, एक रिचार्जेबल टॉर्च के लिए। उसके अलावा अगर आप बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही हार्डी प्रोडक्ट है और बहुत ही सुंदर से इसको बनाया गया है। मतलब इसका जो लुक डिज़ाइन बनाया गया है बहुत ही सही है। अब हम लोग बात करते हैं चार्जिंग टाइम। तो चार्जिंग टाइम इस टॉर्च का सिक्स आवर है, तो छः घंटा में आपका ये फुल चार्ज हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा भी चार्जिंग टाइम नहीं है, बहुत कम भी नहीं है। नॉर्मली एक टॉर्च या एलईडी लाइट में आपको चार से छः घंटा का एवरेज टाइम लगता ही है, तो ये भी आपका एवरेज यहाँ पे देखने को मिलता है। उसके बाद अगर हम बैटरी की बात करें तो बैटरी यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड एम एच का बैटरी दिया हुआ है, जो मेरे ख्याल से थोड़ा सा कम है, क्योंकि आप अगर विप्रो एमरल्ड टॉर्च की बात करें तो एमरल्ड में फोर थाउजेंड एम एच का बैटरी दिया हुआ है। हालांकि उसमें लालटेन आपको नहीं मिलता है, सिर्फ टॉर्च मिलता है, पर उस हिसाब से अगर कंपैरिजन करते हैं तो आपका साइज़ के हिसाब से यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड एम एच का जो बैटरी दिया हुआ है, जो कि काफ़ी लेस है। तो मुझे ये एक चीज़ सही नहीं लगा, क्योंकि ट्वेल्व हंड्रेड एम एच बहुत ही देखा जाए तो बहुत ही कम है। बैकअप की बात करें तो आठ घंटा आपको लो लाइट में मिल जाता है, चार घंटा का बैकअप मिल जाता है आपको हाई ब्राइटनेस में। और आप अगर लालटेन जलाते हैं तो लालटेन में एक ही मोड यहाँ पे देखने को मिलता है, तो लालटेन में आपको दो ही घंटा सिर्फ आपको बैकअप मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ही कम है। तो आठ घंटा आप अगर सिर्फ टॉर्च यूज़ करते हैं मेरे ख्याल से ये सही है, पर लालटेन के हिसाब से दो घंटा मेरे ख्याल से बहुत ही कम है। लाइट का आउटपुट की बात करें तो चार वाट का आपको आउटपुट देखने को मिलता है लालटेन में, और आपको टॉर्च में 1.8 वाट का आउटपुट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो उस हिसाब से भी देखा जाए तो मेरे ख्याल से नॉर्मल जो टॉर्च अच्छे अच्छा ब्रांड ब्रांडेड जो टॉर्च रहता है, फिलिप्स का, हैवेल्स का, विप्रो का भी, उसमें नॉर्मल एवरेज जो आउटपुट होता है पाँच वाट का एवरेज आउटपुट होता है लालटेन में। यहाँ पे उस हिसाब से देखा जाए तो एक वाट कम देखने को मिलता है। टॉर्च में नॉर्मली ज़्यादातर टॉर्च में आपको दो वाट तीन वाट आपको देखने को मिलता है। उस हिसाब से यहाँ पे भी वन पॉइंट एट जो दिया हुआ है उस हिसाब से थोड़ा सा कम आउटपुट यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ओवरऑल अगर इस लाइट का परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा लाइट इसमें कम है, बैटरी का जो पावर है वो भी थोड़ा मुझे कम नज़र आता है।
आप साइज़ अगर मेरे हिसाब से देखा जाए तो साइज़ काफ़ी ज़्यादा स्टैंडर्ड साइज़ है, तो साइज़ में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है कंपनी ने। लाइट आउटपुट भी थोड़ा सा कम है। चार्जिंग टाइम एवरेज रखा है, चार्जिंग टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है, बैकअप बहुत ज़्यादा नहीं है, बैकअप भी कम है। तो ओवरऑल अगर ये प्रोडक्ट आपको थोड़े सस्ते में मिलता है तो मेरे हिसाब से सही है। प्राइस कंपनी की तरफ से इसका जो एमआरपी है वो 1199 मतलब बारह सौ रुपया प्राइस इसका रखा गया है। हालांकि आपको अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे ये प्रोडक्ट आपको 600 से लेके 900 में अवेलेबल रहता है। डिफरेंट डिफरेंट सेलर का अलग अलग प्राइस रहता है। 600 से लेके 900 का प्राइस इसका एवरेज रहता है। तो बस आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे नया प्रोडक्ट के साथ, नया रिव्यू के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।